हिजबुल्ला ने इस्राइल के दक्षणी हाइफा के बिन्यामिना बेस पर एक बहुत बड़ा ड्रोन अटेक किया इस हमले में इस्राइल के एर डिफेंस सिस्टम में मौजूद खामियों की कलाई खोल कर रख दी वो इसलिए क्योंकि जिस वक्त ये हमला हुआ उस वक्त इस्राइल का कोई भी एर डिफेंस सिस्टम हिजबुल्ला के ड्रोन को इंटरसेप्ट नहीं कर पाया और दबे पाउं इस ड्रोन ने फटने से पहले बिन्यामिना बेस पर एक मिसाइल फायर कर दी जिसमें 60 से ज्याद ले ने इस्राइल की ताकत पर बट्टा तो लगाया ही साथ ही ये सवाल भी खड़ा किया कि क्या आइडियेफ हिजबुल्ला के ड्रोन के आगे लाचार है और आखिर कैसे हिजबुल्ला के ये ड्रोन हाइफा के इतनी भीतर तक घुसाए तो आपको बता दें कि टाइम्स ओ मिरसाद वन ड्रोन हो सकता है इस ड्रोन को इरान में अबाबिल्टी के नाम से जाना जाता है आपको बता दें कि मिरसाद वन ड्रोन 120 किलोमेटर की दूरी तक उडान भर सकता है और इसकी रफतार 370 किलोमेटर प्रती घंटा तक जा सकती है ये ड्रोन 40 किलो विसफो टक ले जाने में सक्षम है और 3000 मीटर की उचाई तक ये उड़ान भर सकता है बड़ी बात यह है कि इससे पहले 11 अपरेल 2014 को हिजबुला का एक ड्रोन चुपचाप पश्चमी गलीली में करीम 9 मिनट तक मंडरा आता रहा था और इसके बाद ये ड्रोन सुरक्षित दक्षणी लेबनान लोटाया था हाला कि हालिया घटना को लेकर इसराइली मीडिया का कहना है कि हिजबुला ने हाइफा पर दो ड्रोन दागे थे दोनों को ही IDF के रेडार ने चिन्हित कर लिया था इन में से एक ड्रोन को हाइफा के तट पर मार गिराया जबकि दूसरा ड्रोन रेडार से बच निकला और बिन्यामिना बेस पर जाफटा टाइमस ओफ इसराइल का कहना है कि इस ड्रोन के पीछे इसराइली जेट्स और हेलिकॉप्टर भागे थे लेकिन ये रेडार से बच निकला और IDF इसे ट्रैक नहीं कर पाई वहीं कुछ जानकारों का कहना है कि इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम को उलजाने के लिए हिजबुला ने एक साथ कई रॉकेट्स दागे और इन रॉकेट्स के बीच में उसने ये ड्रोन भी फायर किये ताकि आईरेंड डोम इन रॉकेट्स को इंटरसेप्ट करने में उलज जाए और पीछे से ये ड्रोन हाइफर तक पहुँचे वहीं इसराइली एर फोर्स का कहना है कि ये ड्रोन उत्तर पूर्वेकर के करीब 48 किलोमीटर की दूरी पर रेडार से गायब हो गया था और आईडियफ को लगा कि ये ड्रोन क्रैश हो गया लेकिन आदा घंटे के भीतर जब ये ड्रोन हाइफा के बेस पर हमला कर रहा था तो उस वक्त ये दोबारा आईडियफ के रेडार पर नजार आया और उस वक्त हवाई हमले का कोई साइरन नहीं बजा जिससे जिन में से 221 ड्रोन इसराइल के एर डिफेंस में घुसाए थे वहीं इसराइल के आलमा रिसर्च इंस्टिट्यूट का कहना है कि उत्तरी बॉर्डर से करीब 560 ड्रोन पार करने की घटनाएं सामने आई है वहीं दूसरी तरफ इसको लेकर तैलाविव में इंस्टिट्यूट ऑफ नैशनल सेक्योरिटी स्टडीज के रिसर्चर डॉक्तर येहुशुओ केलिस्की ने बीबीसी को बताया कि इन में से अधिकतर ड्रोन इरान द्वारा बनाये गए हैं और लेबनान में हिजबुल्ला को सप्लाई किये हैं इरानी ड्रोन्स का रेडार सिगनेचर छोटा होता है और ये कम उचाई पर उड़ सकते हैं जिससे शुरुवाती तोर पर इन्हें पहचान नाम मुश्किल है कई बार तो इन्हें पक्षी समझ कर एर डिफेंस सिस्टम भ्रमित हो सकता है ये बेहद ही धीमी रफतार से उड़ते हैं जिसकी वज़ा से इन्हें इंटरसेप्ट करना मुश्किल है ये लडाकु जेट की स्पीड 900 किलोमेटर प्रती घंटा की रफतार के मुकाबले 200 किलोमेटर प्रती घंटा की रफतार से उड़ान भरते हैं और इस सब के बीच ये कहना गलत नहीं होगा कि इसराइल को जल से जल हिजबुला के इन ड्रोन्स का कोई टिकाऊ और मजबूत तो ढूनना होगा और इसराइल ऐसा करने में काम्याब होता है तो हिजबुला के साथ इस बार इसराइल की जंग की दिशा और दशा बदल सकती है